Hello guys, this is me Ziaul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. तो आज के हम लेक्चर में कवर करने वाले हैं राजस्थान स्कूल के Sub स्कूल्स कि हम कि जो जो Sub school आपके syllabus में दे रखे हैं उन्हीं Sub school की हम यहाँ पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। तो इसमें है Sub स्कूल्स में मेवाड़ उदयपुर, जिसकी हम सबसे पहले बात किए थे कि सबसे पहले पेंटिंग राजस्थान की वहीं पे शुरू हुई थी, तो वही वही से रिलेटेड है, Origin and Development जैसा ही है। तो जैसे हमने यहाँ पर दे रखा है, in the beginning of the fifteen century, fifteen century, ये फिफ्टीन सेंचुरी में शुरू तो हो गया था, लेकिन यहाँ पर हम सिक्सटीन सेंचुरी में डेवलप फॉर्म देखते हैं। तो यहाँ पर आप सिक्सटीन सेंचुरी याद रखेंगे। Sixteen century miniature painting were painted in the Mewar area of Rajasthan and it most develop form can be seen in the painting of Palam Bhagwat. Palam Bhagwat आपको याद रखना है, और ये किस Sub school में आती है या किस एरिया में आती है वो आपको याद रखना है, मेवाड़ उदयपुर में आती है ये। And there are some other painter painting based on themes of the painting Sahib Deen and Manohar. ये दोनों पेंटर हैं, तो इन दोनों पेंटिंग्स पेंटर्स की पेंटिंग्स हमें देखने को मिलती हैं मेवाड़ उदयपुर में, आप ये याद रखेंगे। And they painted many immortal great paintings based on Bhaktiropatra, Panchvyakhyanopatra and Banbhagyanopatra and ragas. तो ये जो थीम्स हैं उनके जो पेंटिंग्स आपको देखने को मिलेंगी आपके मेवाड़ उदयपुर एरिया में। तो आज जो हम बात करने वाले हैं Sub स्कूल के बारे में, तो उसमें मेवाड़, बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, जयपुर एंड यही आपके सारे, और किशनगढ़, ये सारे Sub स्कूल्स आपके हम आज कवर करने वाले हैं। तो सेकंड Sub school है आपका Bundi sub school of miniature painting. तो बूंदी में ज़्यादा कुछ नहीं दे रखा है। बूंदी की अगर हम बात करें, बूंदी भी एरिया है राजस्थान का। So the first miniature painting of Bundi style was painted in Chunar. Chunar also area of the Bundi. Bundi का सब एरिया है, जैसे कि कोई डिस्ट्रिक्ट होता है और उसके फिर सेंटर्स होते हैं अलग अलग, तो वैसे ही ये एक बूंदी एरिया है। बूंदी के अंदर ही एक स्कूल है जिसका नाम है चुनार, चुनार एरिया है। तो in the form of Ragmala series of painting, तो चुनार में Ragmala series of painting paint हुई है, ये याद रखेंगे। And the art skill of Bundi style were unique due to conjugation of the Mughal and Deccan elements. Mughal एक ये भी आपका चैप्टर है और डेक्कन भी आपका चैप्टर है जी, जो कि इस्लामिक आर्ट से रिलेटेड है। तो अब उसकी हम बाद में बात करेंगे। तो इसमें उसका इफेक्ट देखने को मिलता है। बूंदी में किस किस का इफेक्ट देखने को मिलता है आपको? आपको देखने को मिलता है मुगल स्कूल का और डेक्कन स्कूल का। जैसे हमें मेवाड़ में आपको देखने को मिलता है राजस्थान एंड गुजरात एंड अजंता का आपको स्टाइल देखने को मिलता है, उसमें मिक्सचर उनका। But Bundi has well practice hand in portrait. तो बूंदी में जो सबसे खासियत है, सबसे मेन बात है, उसमें उसके पोर्ट्रेट बहुत अच्छे बने हैं, ठीक है। उसके बाद आता है जोधपुर Sub school. ये हमने शॉर्ट शॉर्ट यहाँ पर रख रखे हैं जोधपुर और ये सब, और हम सारे चैप्टर्स के एमसीक्यू।
भी हम यहाँ पर लाने वाले हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए। चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जब तक आपका ट्वेल्थ नहीं होता हो जाता। फिर आता है third one, Jodhpur sub school of miniature painting. So Jodhpur में क्या है यहाँ पर देखेंगे, Jodhpur got a tradition in heritage from Mewar. Mewar से जोधपुर को हेरिटेज में मिला था, उसकी विरासत में मिला था मेवाड़ से जोधपुर को पेंटिंग का tradition. And in the beginning of the seventeen century, यहाँ पर सेवनटीन सेंचुरी, उस सिक्सटीन सेंचुरी के नेक्स्ट ईयर की बात हो रही है, seventeen century was known for the Pali Ragmala paintings and pure indigenous delineation stylistic characteristic of painting. तो यहाँ पर जो जोधपुर की पेंटिंग हैं वो प्योर इंडिजीनियस हैं, उसमें मतलब सिर्फ इंडियन ही पेंटिंग्स हैं, उसमें कोई मिक्सचर नहीं है किसी मुग़ल का, किसी डेक्कन आर्ट का कोई मिक्सचर नहीं है, वो प्योर इंडियन पेंटिंग्स हैं उसमें बनी हैं। और ये रागमाला, पाली रागमाला पेंटिंग सबसे ज़्यादा हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट आता है बीकानेर Sub school. तो बीकानेर Sub school में क्या है, in the in this sub school there is an abundance of elements of the Mughal art because the paintings Uh, because the painters of the Mughal court came to Bikaner. They implemented of Mughal arts in the local arts. As a result, the new style of painting came into existence. These paintings accepted the tradition of Bikaner style of paintings and kept their in, uh, inclination towards the paintings of the Hindu myths. So इसमें क्या है, यहाँ पर जो मुग़ल आर्टिस्ट थे, मुग़ल आर्टिस्ट जब औरंगज़ेब ने बैन कर दिए सारे art form in the Mughal court, तो वहाँ के जो आर्टिस्ट थे वो बीकानेर आ गए। या फिर एक एक तो ये बात हुई कि वो बीकानेर आ गए जब बैन कर दिया गया, और उससे पहले अगर हम बात करें तो इनके ख़ानदानी या फिर रिश्तेदारी थी मुग़ल लोगों में और जो राजस्थान के राजा महाराजा थे उनमें रिश्तेदारियाँ थीं। जैसे कि हमें देखने को मिलता है जो मुग़ल का सबसे पहला जो बड़ा किंग था अकबर, अकबर की जो वाइफ थी वो जोधा थी, तो वो जो जोधा थी वो राजस्थान से रिलेटेड थी, राजस्थान के रजवाड़ों से रिलेटेड थी, वहाँ के किसी टोडरमल की पुत्री थी और उसका विवाह उससे हुआ था। तो इनकी रिश्तेदारियाँ थीं, तो रिश्तेदारी में आर्टिस्ट का आदान प्रदान होता रहता था। आर्टिस्ट वो वहाँ से वहाँ जाते रहते होंगे, उनके कोर्ट से उनके कोर्ट, एक दूसरे की पेंटिंग्स देखने के लिए, तो उनका उसमें मिक्सचर देखने को मिल जाता है फिर बाद में। तो ऐसे यहाँ पर पेंटिंग्स में जो है वहाँ के मुग़ल के, मुग़ल आर्टिस्ट के या मुग़ल पेंटिंग्स के या मुग़ल स्टाइल हमें यहाँ पर देखने को मिलता है बीकानेर में। और इसमें हिंदू मिथ से सबसे ज़्यादा पेंटिंग्स हुई हैं और सबसे ज़्यादा यहाँ पर मुस्लिम पेंटर्स थे, जिसमें देखा जाए तो यहाँ पर Ali Raza, master Sahibdin, Ruknuddin, Nooruddin and Murad were the famous painter of the sub school. Bikaner के जो पेंटर्स थे वो ये फेमस पेंटर हैं सारे, ठीक है। तो ये आप इनको आप याद रख सकते हैं कि कौन-कौन से पेंटर फेमस थे। सबसे फेमस Sub school अब आता है जिसका नाम है Kishangarh sub school. इससे आपका एक या दो, एक ना एक तो आपका क्वेश्चन यहाँ से आने ही वाला है, आने ही वाला है हंड्रेड परसेंट मैं यहाँ से कह सकता हूँ। Kishangarh sub school, तो किशनगढ़ जो Sub school है वो mysterious beauty of women is the life of the Kishangarh style of painting. तो सबसे ज़्यादा जो मिस्टीरियस ब्यूटी पेंटिंग्स में वीमेन की की गई है वो है Kishangarh sub school में। The immortal paintings like Bani Thani Radha and the paintings of King Sawan Singh are the identity of Kishangarh style. तो यहाँ पर जो राजा सावन सिंह है, राजा सावन सिंह के ही कोर्ट में यहाँ पर पेंटिंग्स होती थी सबसे ज़्यादा। और यहाँ का जो फेमस आर्टिस्ट है वो निहाल चंद है, जिसकी सबसे फेमस पेंटिंग बनी ठनी है, जिसे इंडिया की मोनालिसा भी कहा जाता है। आपको ये याद रखना होगा कि इंडिया की मोनालिसा किसे कहा जाता है, तो वो है राधा बनी ठनी। और जो ये राधा बनी ठनी की पेंटिंग है वो आ, इसकी वाइफ थी किंग सावन सिंह की, जो कि इसकी सौतेली माँ दिल्ली से, दिल्ली के किसी कोर्ट से डांसर को लेकर आई थी। वो एक डांसर थी, उसको लेकर आई थी, लेकिन वो बहुत खूबसूरत थी, तो उसने उससे सावन सिंह ने उससे शादी कर ली बाद में। और फिर वो, वो जो सावन सिंह की वाइफ थी उसको वो एज अ राधा पेंटिंग करवाता, पेंट करवाता था और अपने आप को एज अ कृष्ण डिपिक्ट कराता था पेंटिंग्स में। तो आप ये यहाँ से ध्यान रख सकते हैं, इस स्टोरी से आपको याद रहेगा कि किशनगढ़ की जो सबसे फेमस पेंटिंग है वो है राधा बनी ठनी। और राधा बनी ठनी पेंटिंग जो बनाई है वो बनाई है हमारे निहाल चंद जी ने। और निहाल चंद जी किसके दरबार में काम करते थे? किंग सावन सिंह के। और सावन सिंह एक पोएट भी था, ये सावन सिंह जो राजा थे वो पोएट भी थे, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। और पेंटर इसमें भवानी दास, सूरत राम और Nihal Chand are the priceless heritage of the painting kingdoms of the Kishangarh. Next आता है Jaipur Sub school. जयपुर जिसे गुलाबी शहर कहा जाता है, पिंक सिटी कहा जाता है। तो in the Jaipur this style of miniature painting got patronage in the reign of King Sawai Jai Singh. Jaipur Sawai Jai Singh के नाम से भी जाना जा, आ, मतलब सवाई जय सिंह ने जयपुर को बसाया था, तो जय जय जैसे आप याद रख सकते हैं जयपुर है तो जय सिंह ने बसाया, तो यहाँ से आप याद रखेंगे। In Amer more paintings have been made of abstract subject, live shapes and hunting scenes are in the identity of Amer Sawar. तो ये आमेर और सावर की जो सबसे, मतलब जयपुर की जो सबसे ज़्यादा फेमस पेंटिंग है या सबसे ज़्यादा पेंटिंग हुई है वो हंटिंग सीन प्लस यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट थीम पर पेंटिंग हुई है जिसमें शेप्स बनाए गए हैं, शेप्स।
Other centres of the sub school are Jalore, Jaisalmer, Pushkar and इनके जो पेंटर्स हैं वो हैं Mohammad Shah, Sahib Ram and prominent artist of the Jaipur sub school. ये दोनों जो है इसके प्रोमिनेंट आर्टिस्ट हैं और करेक्टरिस्टिक और फीचर्स की हम बात कर चुके हैं आपके लास्ट चैप्टर में। तो आज के चैप्टर में बस इतना ही। ये सारे सब स्कूल्स आपको याद रखने होंगे, आपको इनकी जो मेन बातें हैं वो ध्यान रखनी होंगी, जो जिन बातों पे मैंने ज़्यादा जोर दिया है वो बातें आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। और बाकी जो हमारी बातें कुछ रह गई हैं वो हम आपके जो एमसीक्यू सीरीज़ लाएंगे उसमें हम आपको सब करवा देंगे। तो आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ। Thank you for watching.